Hello friends, today is fifteenth of September और हम सभी जानते हैं कि आज का दिन ये इंजीनियर्स डे के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है। तो मेरी तरफ से पूरी की पूरी इंजीनियर की फैमिली को हैप्पी इंजीनियर्स डे। हम सभी जानते हैं कि फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को इंजीनियर्स डे के तौर पे मनाया जाता है। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि आज के दिन मीन्स फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को Sir Mokshagundam Vishweshwaraya उनका जन्म हुआ था। तो जी हाँ, आज के वीडियो में हम जो एक महान इंजीनियर थे जो कि हमारे इंडिया में हुए, उनके बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। मैं शुरुआत आपको एक छोटी सी स्टोरी से करता हूँ। एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। मैं आपको ले चलता हूँ थोड़ा सा पास्ट में। बात उस टाइम की है जब ब्रिटिश रूल यहाँ पर हुआ करता था। एक ट्रेन जा रही थी जिसमें कुछ ब्रिटिश बैठे हुए थे। उसी बोगी में एक इंडियन अटायर में एक सादा सा सिंपल सा आदमी भी बैठा हुआ था। ब्रिटिश लोग अपने अपने फ़न में लगे हुए थे और ये सादा सा बैठा हुआ आदमी इंडियन अटायर में पगड़ी पहना हुआ अपने पास में एक जो बुक थी उसको रीड कर रहा था। जो ब्रिटिश लोग थे अपने फ़न में लगे हुए थे, बातें कर रहे थे, गपशप कर रहे थे। अचानक क्या हुआ, कुछ टाइम के बाद में जो इंडियन अटायर में, इंडियन लिबास में, इंडियन कपड़े पहने हुए सादा सूदा सा मामूली आदमी जो लग रहा था, वो अचानक से उठा और उसने ट्रेन में की जो चैन लगी हुई थी उसको पकड़ करके खींच दिया। जो दूसरे लोग बैठे हुए थे वो गुस्सा हो गए कि इसको क्या हो गया, अचानक से उठ करके चैन को क्यों खींच दिया। वो गुस्सा होने लगे। इतने में क्या हुआ कि जो गार्ड था वो उस पर्टिकुलर बोगी में आया और उसने पूछा कि कौन है जिसने चैन को खींचा। सभी लोगों ने उस इंडियन व्यक्ति की तरफ हाथ से इशारा कर दिया। उस व्यक्ति ने अपना सर ऊपर उठाया और बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ में कहा कि आगे की पटरी टूटी हुई है। जो आगे हमने रेलवे का जो बनाया हुआ है, रेल्स हैं, स्लीपर्स हैं, जो स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर ट्रेन दौड़ती है, वो पूरी की पूरी ख़राब है। लोग हैरान हो गए कि यह आदमी तो बैठा हुआ था, अपना स्टडी कर रहा था, इसको कैसे पता चला। लोग गए, जा कर के कंफर्म किया, आगे जा कर के देखें तो वाकई में ट्रेन की पटरी टूटी हुई थी। सभी लोग हैरान हुए कि भाई तुम तो अपनी स्टडी में लगे हुए थे, तुम्हें कैसे पता चला कि आगे की पटरी टूटी हुई है, इतने सारे लोगों की लाइफ सेव हो गई। उसने कहा कि मैं बैठा हुआ था लेकिन मेरा जो मन था वो जाग रहा था। तुम्हें लग रहा था कि मैं, मेरा ध्यान कहीं पर नहीं है, लेकिन मेरा ध्यान हर तरफ है। उन्होंने ध्यान ट्रेन पर जो आवाज़ आती है, ट्रेन जब रन करती है तो उसकी जो आवाज़ आती है उसके अंदर उन्होंने चेंजेस फील किए थे।
और उन चेंजेस की वजह से उनका एक्सपीरियंस, उनका नॉलेज उनको बता दिया कि आगे की जो ट्रैक है, रेलवे का जो ट्रैक है वो टूटा हुआ है। तो आप ज़रूर जानना चाहोगे वो व्यक्ति कौन है। This great man is no one but Sir Mokshagundam Visvesvaraya. तो विश्वेश्वरैया एक बहुत ही महान इंजीनियर हुए हैं, एक civil इंजीनियर हुए हैं हमारे इंडिया में। उनका जन्म फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 1861 को हुआ था और उनकी डेथ फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 1962 में हुई। नियर अबाउट इनकी जो लाइफ थी 100 इयर्स की लाइफ उन्होंने जिए हैं। हमेशा इंडियन अटायर में रहते थे, बहुत ही सिंपल रहा करते थे। ब्रिटिश रूल के टाइम उन्हें तो सेलिब्रिटी स्टेटस मिल गया हुआ था, लेकिन कभी उन्होंने किसी बात का घमंड नहीं किया। हमेशा अपनी देश के लिए और सोसाइटी के लिए, give back to the society के बारे में हमेशा सोचा करते थे। देखने में तो वो इंजीनियर्स थे, एज अ प्रोफेशन वो इंजीनियर थे, लेकिन इंजीनियरिंग के भी अलावा उन्होंने इकोनॉमी पे भी बुक्स लिखी हुई हैं, बैंक स्टैब्लिश किए हुए हैं, बहुत सारे सोसाइटी के लिए उन्होंने काम किए हुए हैं। उनका जन्म प्रिंसली स्टेट ऑफ मैसूर, जो कि आज कर्नाटका है, वहाँ के एक छोटे से विलेज मुडनहली में हुआ था। Muddenahalli village in the princely state of Mysore, जो कि आज का हमारा कर्नाटका है। उनकी अर्ली लाइफ के बारे में अगर हम जानें, थोड़ा सा पीछे की तरफ जाएं, तो उनके फादर वो एक स्कूल टीचर थे। उनके फादर का नाम था मोक्षगुंडम श्रीनिवासन शास्त्री। वो एक स्कूल टीचर थे और हम जानते हैं स्कूल टीचर को अपनी फैमिली को फाइनेंशियली तौर पे आगे बढ़ाना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। उनकी जो मदर थी, सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की जो मदर थी, वो एक होम मेकर थी, घर पे काम किया करती थी। लेकिन असल फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स उनको तब शुरू हुए जब सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया उनके फादर की डेथ हो गई। और आप जानते हैं उनके फादर की डेथ कब हुई? जब सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की एज सिर्फ 15 इयर्स थी। इस एज में उन्होंने अपने फादर को खो दिया। और हम सभी जानते हैं कि फादर के खोने के बाद उनको बहुत ही ज़्यादा फाइनेंस के लिए प्रॉब्लम्स होने लगी। माँ तो जानती ही थी कि मेरा जो लड़का है बहुत ही होशियार है, टैलेंटेड है, मेहनती है, इसीलिए माँ ने क्या किया, हमेशा अपने बच्चे को एजुकेशन के लिए बहुत आगे बढ़ाया। उन्होंने अपना अगला एजुकेशन कंटिन्यू रखा। उन्होंने प्राइमरी कंप्लीट की फ्रॉम चिकबल्लापुर विलेज। उसके बाद में अपना और एजुकेशन आगे बढ़ाने के लिए वो बेंगलोर चले गए। बेंगलोर से फिर उन्होंने अपना हाई स्कूल कंप्लीट किया और फिर बेंगलोर से ही उन्होंने बीए की डिग्री 1881 में कंप्लीट की। और हम सभी जानते हैं कि उनके फादर्स का डेथ हो चुका था, उनके फादर नहीं थे, फाइनेंस के लिए उन्हें काफ़ी दिक्कतें हुआ करती थी ड्यूरिंग द एजुकेशन. तो मुझे लगता है कि इस फेज़ से हर कोई गुजरा होगा कि फाइनेंस का प्रॉब्लम होता है और फिर एजुकेशन भी कंप्लीट करना रहता है। तो इसके लिए एक सोर्स मुझे लगता है हर कोई यूज़ करता है, वो है ट्यूशन्स। तो Sir Mokshagundam Vishweshwaraya इन्होंने भी ट्यूशन्स का ही सहारा लिया और ट्यूशन्स लेकर कुछ फाइनेंस को इकट्ठा किया और इसी के ज़रिए से उन्होंने उनकी जो बीए की डिग्री थी वो कंप्लीट की। बीए की डिग्री कंप्लीट होने के बाद में उन्होंने कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे में एडमिशन लिया और वहाँ से उन्होंने लाइसेंशिएट इन civil इंजीनियरिंग इस डिग्री को हासिल किया फ्रॉम बॉम्बे यूनिवर्सिटी, और उसी को आज हम कहते हैं diploma in civil engineering. Diploma complete होने के बाद में उनके करियर की शुरुआत होती है। उन्होंने अपने करियर का आगाज़ पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट से किया। 1885 में या 1884 में इस पीरियड के अंदर उन्होंने पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट को ज्वाइन किया, पीडब्ल्यूडी बॉम्बे। और फिर कुछ ही टाइम के बाद में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से उनका जो नॉलेज है, उनके अंदर का जो इंजीनियर है उसको पहचान लिया। उनकी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग की जो टेक्निक थी उसको पहचानने की वजह से उनका इमीडिएट ट्रांसफ़र कुछ ही दिनों के बाद में हो गया डेक्कन के अंदर इरिगेशन कमीशन डिपार्टमेंट में। वहाँ पर उन्होंने डेक्कन में जो ड्रेनेज रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स थे उनको बहुत ही अच्छी तरीके से उन्हें सॉल्व किया। एक्चुअली Sir Mokshagundam Vishweshwaraya ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत हमेशा तत्पर रहा करते थे। कुछ चैलेंजिंग चीज़ उनको दिखना चाहिए, कुछ चैलेंजिंग काम उनको मिलना चाहिए और फिर उस काम को वो बहुत ही अच्छी तरीके से सॉर्ट आउट किया करते थे। उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत सारे ऐसे चैलेंजिंग वर्क को बहुत ही अच्छी तरीके से और आसानी से सॉल्व किया। उन्हीं में से एक जो कि बहुत ही काबिल ज़िक्र है वो ये है कि हैदराबाद में एक रिवर है, उसका नाम है मूसी रिवर। उस टाइम में उस मूसी रिवर की वजह से बहुत ज़्यादा फ्लड आते थे और उन फ्लड्स की वजह से विशाखापट्टनम को भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता था, बहुत ज़्यादा ख़तरे में रहता था। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से किया। उन्होंने क्या किया, वहाँ पर गेट्स को इंस्टॉल किया, रिजर्वायर्स बनाए, डिस्चार्ज को अच्छी तरीके से कंट्रोल किया, जिसकी वजह से जो फ्लड्स आते थे वो वहाँ पर आना बंद हो गए और लोगों की जो हिफाजत है, उनकी जो सिक्योरिटी है, उनकी लाइफ है, वो अच्छी से हो गई। उनकी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इन्वेंशन उन्होंने खुद इन्वेंट किया है, वो है ऑटोमेटिक गेट। मुझे लगता है कि हम सभी उसके बारे में जानते हैं। उन्होंने पुणे में एक खड़कवासला डैम है, उसके ऊपर उन्होंने ऑटोमेटिक गेट के सिस्टम को बनाया 1903 में। ऑटोमेटिक गेट के ज़रिए से उन्होंने ऑटोमेटिकली जो डिस्चार्ज है फ्रॉम द वियर उसको उन्होंने कंट्रोल किया। उन्होंने थोड़ा सा दिमाग इस तरह से लगाया कि पहले ऑटोमेटिक गेट से पहले मैनुअली ऑपरेटेड गेट हुआ करते थे। डैम्स के ऊपर अगर डिस्चार्ज को हमें कंट्रोल करना है, डिस्चार्ज को ज़्यादा करना है या कम करना है तो गेट को ऑपरेट करना पड़ता था। गेट को लिफ्ट करना है या तो ड्रॉप करना है तो मैनुअली ऑपरेशंस किए जाते थे। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा मैन पावर लगती थी, लाइफ भी ख़तरे में रहती थी। तो इसके सॉल्यूशन के लिए उन्होंने खुद से एक ऑटोमेटिक गेट ब्लॉकिंग सिस्टम भी उसको कहा जाता है, इस सिस्टम की स्थापना की। कौन से डैम पर की थी? उन्होंने किया था खड़कवासला डैम में, जो कि लोकेटेड है पुणे में। ऑटोमेटिक गेट का नाम ऑटोमेटिक का वर्ड इसलिए उसको दिया गया कि वो जो गेट है वो ऑटोमेटिकली ऑपरेट हुआ करते थे। जब एडिशनल वाटर आता था तो एक वेल के अंदर वेट मैकेनिज़्म रहा करता था। वो वेट क्या होता था? वाटर के फिल होने की वजह से उस वेल में वो वेट लिफ्ट अप होता था, जिसकी वजह से गेट होता था, गेट का ऑपरेशन ऑटोमेटिकली अप डाउन हुआ करता था। तो ये जो ऑटोमेटिक गेट की सिस्टम उन्होंने बनाई, ये वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा स्प्रेड हुई और खड़कवासला डैम पर ऑटोमेटिक गेट को बनाने के बाद में इसी टाइप के गेट को इंडिया के और भी बहुत सारे जो डैम्स थे उन डैम्स के ऊपर उसको बनाया गया। उनके इसी प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक की वजह से इतनी इफ़िशिएंटली वो प्रॉब्लम को सॉल्व किया करते थे, तो इसी टेक्निक की वजह से ब्रिटिश गवर्नमेंट उन्हें स्पेशल प्रोजेक्ट्स पे अपॉइंट किया करती थी। और ब्रिटिश गवर्नमेंट का जो रूल था बहुत बड़ा था, तो इसीलिए वो इंटरनेशनल लेवल पे भी उन्होंने बहुत सारे काम किए हुए हैं। इंटरनेशनल जो प्रॉब्लम्स हुआ करते थे उनको भी उन्होंने सॉल्व किया हुआ है। और इन्हीं प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए वो कई बार इजिप्ट में भी जाना हुआ उनका, यूएसए में भी जाना हुआ, कनाडा में जाना हुआ। वो उन्होंने यमन के अंदर स्पेशली वाटर सप्लाई और ड्रेनेज से रिलेटेड प्रॉब्लम्स थे उनको सॉल्व किए। इंटरनेशनल लेवल पर उन्होंने काम किया इसी पीरियड में। और फिर उसके बाद में 1909 में ब्रिटिश गवर्नमेंट से सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया इन्होंने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले ली, उसी को हम शॉर्टकट में वी आर एस कहते हैं। सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया ने बहुत सारे काम किए, उनमें से एक काम बहुत ही स्पेसिफिक और बहुत ही बिग उन्होंने किया है, वो है कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम। और वो कंस्ट्रक्शन में से डैम में भी तो बहुत सारे कंस्ट्रक्शन किए, उनमें से एक डैम बहुत ही स्पेसिफिक है, वो डैम है कृष्णा राजा सागर डैम। कावेरी रिवर के ऊपर उन्होंने बनाया। नियर अबाउट उस डैम की जो लेंथ है 3.5 किलोमीटर है, 125 फीट इतनी उसकी हाइट है, और जो वाटर का स्टोरेज है वो स्टोरेज अप्रॉक्सीमेटली 49 बिलियन क्यूबिक फीट इतना है। इतना ह्यूज डैम नियर अबाउट 1911 के पीरियड में उन्होंने कंस्ट्रक्ट किया था। ये डैम के कंस्ट्रक्शन की वजह से जो मैसूर का जो स्टेट था वो रिचेस्ट हो गया, इकोनॉमी उसकी बहुत ग्रो हो गई। हम जानते हैं डैम कंस्ट्रक्शन की वजह से वाटर का स्टोरेज होता है, वाटर का स्टोरेज होने की वजह से वो वाटर हम डाइवर्ट करते हैं फील्ड्स में, फील्ड में खेतों में वो पानी आता है, जिसकी वजह से क्या होता है एग्रीकल्चर ग्रो होता है, एग्रीकल्चर ग्रो होने की वजह से इकोनॉमी ग्रो हो जाती है। तो इस डैम की वजह से मैसूर स्टेट की इकोनॉमी बहुत ही ग्रो हो गई, और इकोनॉमी के ग्रो होने की वजह से उस टाइम के जो राजा थे कृष्णा राजा, कृष्णा राजा वुडियार फोर, उन्होंने सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को दीवान की पदवी दे दी, उन्हें दीवान बना दिया गया। दीवान एक्चुअली क्या होता है, उस टाइम में नेक्स्ट टू द मिनिस्टर, एक मिनिस्टर के पास में जितनी पावर होती है ना, उस टाइप के पर्सन को, उस टाइप की पोस्ट को दीवान कहा जाता था। तो सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया दीवान बना दिए गए। उन्होंने मैसूर के लिए इतने ज़्यादा काम किए, उनकी डेवलपमेंट की, मैसूर स्टेट का बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ, इसीलिए उन्हें father of modern Mysore state के नाम से भी कहा जाता है। सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को father of modern Mysore state भी कहा जाता है। उन्होंने मैसूर के लिए ही काम किया सिर्फ, ऐसा नहीं है, उन्होंने ओवरऑल इंडिया के बारे में भी काफ़ी सोचा, काफ़ी स्टडी की, इकोनॉमी के बारे में भी काफ़ी स्टडी की, और फिर उसके बाद में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक लिखी है उन्होंने। उस बुक का नाम है the plan economy, the plan economy of Visvesvaraya. इस बुक को उन्होंने काफ़ी अच्छे से स्टडी करने के बाद में अपने इंडिया की जो सिचुएशंस हैं, यहाँ के एग्रीकल्चर, यहाँ के इंडस्ट्रीज़, इन सारे का कोलेब्रेशन किस तरह से रहना चाहिए कि so that the economy will grow, इससे रिलेटेड उन्होंने एक बुक लिखी हुई है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने वीआरएस ले लिया था ब्रिटिश गवर्नमेंट से तो उन्होंने काम करना छोड़ दिया था। एज एन इंजीनियर और इंजीनियर के तौर पे काम भी किया, बहुत सारे कंस्ट्रक्शंस भी किए, और एज एन इकोनॉमिस्ट भी उन्होंने बहुत सारे काम किए। बैंक ऑफ बैंगलोर बनाया, बैंगलोर बैंक ऑफ बैंगलोर बनाया, बैंगलोर सॉरी बैंक ऑफ मैसूर बनाया, बैंगलोर प्रेस बनाया, और भी बहुत सारे काम किए। और फिर कुछ ही टाइम के बाद में 1947 में हमारे इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गई। और आफ्टर इंडिपेंडेंस 1955 में एक ऐसा अवार्ड उन्हें मिला जो कि हम सभी भारतीयों का सपना है, जो हम हर कोई चाहता है कि वो अवार्ड हमको मिले, और वो अवार्ड है भारत रत्न। 1955 में सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को भारत रत्न से नवाजा गया। नियर अबाउट जब सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की एज 90 इयर्स थी, आप इमेजिन कर सकते हो कि 90 इयर्स की एज क्या होती है, और उस एज में होते हुए भी मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया ने गंगा रिवर पे बिहार में एक मोकामा ब्रिज, जो कि एक रेलवे ब्रिज था, उस, उस ब्रिज के कंस्ट्रक्शन में बहुत बड़ा योगदान किया। उसके अंदर उनका बहुत बड़ा रोल था। 90 इयर्स ऑफ एज होने के बाद में भी एक इतना बड़ा काम करना, ये ये कि बहुत ही ज़्यादा हम सब के लिए प्रेरणादायक है। तो सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, इन्होंने एज आ इंजीनियर सोसाइटी को इतना ज़्यादा सर्विस किया, सोसाइटी की इतनी ज़्यादा खिदमत की, इतना ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाया, इसीलिए आज का दिन fifteenth of September as a engineers day celebrate किया जाता है। एक रोल मॉडल, एक इंजीनियर किस तरह से होना चाहिए, ये पूरा का पूरा हमें सबक मिलता है सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की लाइफ को स्टडी करने के बारे में। तो आज की वीडियो से हमें क्या सबक हासिल होता है, हम क्या लर्न करते हैं? हम ये लर्निंग अचीव करते हैं कि सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया ने जिस तरह से अपनी लाइफ गुजारी, जिस तरह से अपने प्रॉब्लम्स को, जो कुछ भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं रियल लाइफ फील्ड के अंदर, उसको सॉल्व किया, इफ़िशिएंटली सॉल्व किया। तो यही हमारा भी मकसद होना चाहिए कि हम जब काम करें साइट के ऊपर या तो फिर कहीं और, तो जो कुछ भी रियल लाइफ प्रॉब्लम्स हमारे सामने आ रहे हैं उससे घबराना नहीं है और उसको efficiently applying our knowledge, practice and experience, उसको इफ़िशिएंटली किस तरह से हम ओवरकम कर सकते हैं, किस तरह से हम उसको सॉल्व करते हैं, कर सकते हैं, इसके ऊपर हमारा ध्यान रहना चाहिए। तो आज के वीडियो में हमने डिस्कस किया कि सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, इनकी लाइफ किस तरह से गुजरी, इनकी लाइफ के अचीवमेंट्स क्या थे, उनका एजुकेशन क्या था, उनकी बर्थ क्या थी, उनका डेथ क्या था, उनकी उनकी फाइनेंशियल कंडीशंस क्या थी, किस सिचुएशंस के अंदर उन्होंने अपना एजुकेशन हासिल किया, उनका गोल्डन करियर किस तरह से क्या, उनके अचीवमेंट्स क्या-क्या थे। तो इन सारी चीज़ों से हम सबको बहुत सारी चीज़ें सीखने के लिए है। मैं उम्मीद करता हूँ कि हम सभी इंजीनियर्स इन सारी बातों से बहुत कुछ सीखेंगे। Thank you.